Hello Everyone, इस वीडियो में हम Class 3 की Math Worksheet No.89 करेंगे Date है इसकी 8 October 2021 Worksheet का Related Learning Outcome है Extant Patterns in Simple Numbers और Topic है संख्याओं में Pattern तो चलिए शुरू करते हैं उससे पहले प्लीज हमारे चैनल Mind Boosting Classes को जरूर सब्सक्राइब कर दीजे बच्चों कि आपको ललित याद है जो पकडंडी की टायलो पर छलांगी लगा कर खेलता है आपने पढ़ा था ना हमने Worksheet में जाना था कि ललित जो था वो जिसे एक पकडंडी है उस पर फिर उसने 3 छोड़े तो वो 6 पर पहुँच गया फिर 3 छोड़े तो वो 9 पर पहुच गया फिर 3 छोड़े तो वो 12 पर पहुच गया इस तरीके से वो छोड़ छोड़ कर पकडंडी पर चलता था आपने उस Worksheet में काम करते समय यह भी पता लगाया था कि लले 3 संख्याओं की छलांगे लगाते हुए पकडंडी की कौन-कौन सी टाइलों पर पहुचा था वह जिन टाइलों पर पहुचा था उन टाइलों की संख्या नीचे लिखी हुई है तो सबसे पहले वो 3 पर पहुचा था फिर 6 पर पहुचा फिर 9 पर पहुचा फिर 12 पर फिर 15 पर कैसे पहले 3 में 3 जोड़ दिया तो 6 आ गए यानि 3 में वो 3 छोड़ कर 3 की छलांगे लगाते हो आके भड़ा तो 6 आ गए, फिर 6 में 3 जोड़ दिया तो 9 आ गए, फिर 9 में 3 जोड़ दिया तो 12 आ गए, 12 में 3 जोड़ आ तो 15 आ गए ललत की ममी ने उससे पूछा कि क्या हुआ इन संख्याओं को देखकर आगे आने वाली संख्या का बता सकता है आगे आने वाली संख्या बता सकता है तो देखो कैसे बताएंगे अब यहाँ पर 3-3 जोड कर आ रहा है ना तो हम 15 में 3 जोड देंगे ठीक है 15 में असानी से आप लोग 3 जोड दीजे 15, 16, 17, 18 तो अगली संख्या 18 है कि उससे अगली पता करनी है तो 18 में 3 जोड दीजे उससे अगली पता करनी है तो जो भी आए को उसमें 3 जोड दीजे तो यहाँ पर 3-3 जोडने का पैटर्न जो है चल रहा है तो ललित ने कागस पर छलांगे बिना बताये जट से उत्तर दिया 18 क्योंकि जब हमें पता है कि यहाँ 3-3 जोडते जा रहे हैं तो 15 में आप अराम से बिना कॉपी पर लिखे होए अराम से पता लगा सकते हैं कि अगली जो संख्या होगी वो 18 ही होगी क्या ललित का जवाब सही है तो आप लिखेंगे हाँ ललित का जवाब सही है उसके बाद आपको क्या लगता है ललित ने कैसे पता लगाया होगा तो दिखें यहाँ पर प्लस 3 प्लस 3 प्लस 3 इसका यही है कि यहाँ पर कौन सा पैटरन चल रहा है इसलिए जो आगे है प्लस 3 ही होगा ठीक है तो आप क्या लिख सकते हैं थर्ड वाले का अंसर आप क्या लिखेंगे तो यह देखे इसका उतर आप इस तरीकी से लिख सकते हैं ललेत ने 15 में 3 जोड़कर आगे आने वाली संख्या का पता लगाया क्योंकि पैटर्ण में हर एक संख्या में 3 जोड़कर ही आगे बढ़ा जा रहा था यहाप लिख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने प्लस 3 प्लस 3 है मैंने खुद से लगाये हैं तो यह वाली जो चीज इसको भी डौ कर सकते हैं 3 plus 3 is equal to 6, 6 plus 3 is equal to 9 तो इससे भी पता चल जाएगा कि यहां 3 तीन जोड कर ही जो है अगली संख्या आ रही है उसके बाद है क्या आप आ गयाने वली संख्या बता सकते हैं अब यहां पर देखो 3, 6, 9, 12, 15 अगली संख्या 18 आ गई, 18 में 3 जोड़िये तो 21 आ गया, 21 में 3 जोड़ा तो 24 आ गया, 24 में 3 जोड़ा तो 27 आ गया इस तरीके से हम करेंगे एक audio message की सहाईता से अपने शिक्षग या शिक्षगा को बताईए कि आपने इन संख्याओं का पता कैसे लगाया तो आप audio message बेज सकते हैं अपने teacher को कि हमने ऐसे कैसे पता लगाया तो आप audio message में यही बोल सकते हैं कि pattern में हर एक संख्या में 3 जोड़ कर आगे बढ़ा जा रहा था इसलिए हमने हर एक संख्या में 3 जोड़ा और हमें आगे आने वाली संख्या का पता चल गया या फिर आप ऐसे simple भी बता सकते हैं कि हमने हर एक संख्या में 3 जोड़ कर आगे आने वाली संख्या का पता लगाया यह जो है आप audio message भेज दीजेगा उसके बाद है आपका नीचे कुछ संख्याएं और अक्षर दिये हुए हैं क्या आप हर पंक्ति की संख्याओं और अक्षरों में पैटन डूड़कर उन्हें आगे भडाएंगे तो देखे कैसे करेंगे देखे इससे पहले मैं आपको हमारे चैनल पर होने वाले स्पीच कॉमपटिशन की जानकाली देना चाहूंगी स्पीच कॉमपटिशन में आपको स्पीच बोल नहीं बोलनी है हमारे चैनल पर नया competition शुरू हो रहा है हमारा जो चैनल है mind boosting competition उस पे नए नए competition चलते रहते हैं इस पार speech competition करवाया जा रहा है इसमें आप सभी की वीडियो सेलेक्ट की जाएंगी और आप description में जाकर इस competition के बारे में अधिक जानकारी ले सकते हैं दस winners होंगे दसों को surprise gift और prizes भी मिलेंगे तो जल्दी जल्दी हिस्सा लीजे gift चीतने के लिए तो देखो pattern क्या है पाच दस पंदरा बीस तो यहाँ पर पाच का पहड़ा है पाच एकम पाच दूनी दस पाच दिया पंदरा पाच चोके बीस अब पाच पाच छोड़कर आगे संवल पाच 4630 57ज 35 तो इस तरीके से बैटिन कंप्लीट हो गा यहाँ पंदरा पाच चार का पहड़ा है 4 एकम चार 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 दीया पारा चार डिया हो रहा है तीन जोड़ा जा रहा है 2 में 3 उसके बुए शचान है 10 20 30 40 10 गोड़ाओ भर रहे हैं 10 30 चा प्रमस हो जाएगा अब है 105 205 305 जोडते जा रहे 105, 205, 305, 405, 505, 605 और 705 इस तरीके से complete होगा उसके बाद है 1A, 3B, 5C, 7B इसके आगे आप कैसे लेखेंगे तो देखो 1A इसमें 2 दो छोड़ा जा रहा है एक में आप 2 जोड़िये तो 3 आ जाएगा 3 में 2 जोड़िये 5 आ जाएगा 5 में जो 2 जोड़िये तो 7 आ जाएगा ठीक है तो यह तो numbers की बात होगी अब alpha बेट देखते हैं अकशर देते हैं जैसे A, फिर B, फिर C, फिर D तो अकशर तो सीधे-सीधे ही भड़ते जा रहे हैं आप जो है numbers में 2 जोड़िये तो अब देखो 7 में 2 जोड़िये तो 9 आ जाएगा और D के बाद आ जाता है E अब 9 में 2 जोड़िये तो 11 आ जाएगा और E के बाद आ जाता है F 11 में 2 जोड़िये तो 13 आ जाएगा और F के बाद आ जाता है G ठीक है इसी तरीके से यहाँ पर है 20, 40, 60, 80 इसमें क्या है इसमें 20-20 छोड़ा जा रहा है 20 में 20 जोड़ो 40 40 में 20 जोड़ो 60 60 में 20 जोड़ो तो 80 और ZXVT इसमें क्या हो रहा है उल्टा हो रहा है गौर से ध्यान दीजिए यहां पर T है तो अगर हम पढ़ें तो A, B, C, D पहले हम पूरे पढ़ते हैं A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, U आता है ना यू फिर भी आता है तो U छोड़ दिया यू वी डवलू तो डवलू छोड़ दिया फिर X आता है डवलू एक्स फिर डवलू छोड़ कर X आ गया अब एक्स के बाद Y छोड़ दिया और Z लिख दिया तो यान पर पहले हम एल्फाबेट ही कर लेते हैं So T, Q, R, S, T तो यहाँ S छोड़ दिया, R आ गया ठीक है इसी तरीके से यहाँ P और इधर N आ जाएगा और 80 में 20 जोड़ दिया 100, 100 में 20 जोड़ी है 120, 120 में 20 जोड़ी है 140 तो इस तरीके से पैटर्न की टेबल कंप्लीट होगी, वक्षित भी यहीं कंप्लीट होती है I hope आपको समझ आई होगी Thank you